आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कूकर में बनने वाली बहुत ही टेस्टी मटन करी की रेसिपी। एकदम पतली ग्रेवी वाली मटन करी बनाएँगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले प्रेशर कूकर में डालेंगे तेल। तो मैंने 200 ग्राम मस्टर्ड ऑयल डाला है, सरसों का तेल। उसमें डालेंगे दो खड़े लहसुन छः सात खड़ी लाल मिर्च, दो तेज़पत्ता। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हमने ये खड़े लहसुन क्यों डाले हैं? आप एक बार ये डाल के इसको खा के देखिएगा, बहुत टेस्टी लगता है। उसके बाद हमने इसमें डाला है 400 ग्राम के लगभग में प्याज। मैं एक के जी मटन बना रही हूँ तो उसके हिसाब से मैंने 400 ग्राम प्याज डाला है। यहाँ पे लिया कुछ खड़ा गरम मसाला। तो एक दालचीनी है, चार लौंग है, एक बड़ी इलायची, थोड़ा सा जायफल है, चार पाँच छोटी इलायची है, एक छोटा चम्मच जीरा और एक छोटा चम्मच काली मिर्च। उसको ऐसे कूट लेंगे, पीसना नहीं है, ऐसे दरदरा कूटेंगे। उसके बाद डाल देंगे इसको प्याज में और प्याज के साथ इसको भूनेंगे। थोड़ा सा प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन करना है, बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। तीन चार मिनट भूनने के बाद देखिए प्याज का कलर थोड़ा सा चेंज हो गया है, गुलाबी हो गया है। तो बस अब हम इसमें डाल देंगे mutton. तो मैंने एक के जी mutton लिया था, उसके हिसाब से चार सौ ग्राम प्याज लिया था। तो क्वांटिटी इस हिसाब से रखेंगे। तो mutton डालने के बाद mutton को फ्राई करना है प्याज के साथ। तो अभी थोड़ा सा जैसे ही mutton पानी छोड़ेगा ना तो उसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। तो देखिए, दो मिनट के बाद mutton थोड़ा सा पानी छोड़ दिया है। तो अभी हम इसमें डाल देंगे। ये हमने चार चम्मच लिया है अदरक, लहसुन और लाल मिर्च हमने एक साथ पीस लिया था, उसका पेस्ट है ये। लाल मिर्च आप उतना ही डालिएगा जितना आपको तीखा पसंद है। तो अभी हम इसको डाल देंगे इसमें और mutton और प्याज और अदरक, लहसुन का पेस्ट सबको एक साथ भूनेंगे बढ़िया से, कम से कम आठ से दस मिनट तक हम इसको भूनेंगे। तो आठ से दस मिनट जब आप भूनेंगे ना तो देखिए इसका कलर कुछ ऐसा हो जाएगा। तो अब हम ऐड करेंगे सूखे मसाले। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच धनिया पाउडर डाला है, एक चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर, दो चम्मच मैंने यहाँ पे मीट मसाला ऐड किया है और एक चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत ही अच्छा आता है। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। गरम मसाला हमने ऑलरेडी डाला हुआ है तो अब गरम मसाला इसमें ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा सा पानी डालेंगे और ज़्यादा देर तक नहीं, सिर्फ दो मिनट तक हम इसको भूनेंगे ताकि जो उसका तेल और मसाला है वो थोड़ा थोड़ा अलग हो जाए, मीट छोड़ दे मसाला और तेल को। तो देखिए दो मिनट भूनने के बाद मसाला से तेल एकदम अलग हो चुका है, मसाला हमारा अच्छे से भून चुका है। mutton को हम जितना ही बढ़िया से भूनेंगे ना, टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। तो आप mutton को खूब बढ़िया से भूना करिए पेशेंस के साथ थोड़ा सा। तो अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो पानी मैंने यहाँ पे डेढ़ ग्लास डाला है, थोड़ा सा पतले ग्रेवी वाला mutton बनाएंगे। बाकी आपको अगर ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी चाहिए तो पानी थोड़ा सा कम डालिए। उसके बाद बस अब हम इसमें कुछ नहीं डालेंगे, इसको पैक कर देंगे। और जैसे ही एक प्रेशर आएगा हाई फ्लेम पे, उसके बाद हम फ्लेम को लो करके इसको 10 मिनट तक छोड़ेंगे। गैस को उसके बाद बंद कर देना है। तो 10 मिनट के बाद जब हम गैस बंद कर देंगे ना, कूकर को तभी खोलेंगे जब कूकर अपने से प्रेशर निकल के ठंडा हो जाएगा। तो हमने कूकर को खोल लिया है और आप देखिए कितना ही बेहतरीन लग रहा है हमारा मटन करी प्रेशर कूकर वाला।
हम आपको चला के दिखाते हैं, ये एकदम पीस अच्छे से कुक हो चुका है। बहुत ही अच्छा mutton था, बहुत जल्दी गल गया। कभी कभी mutton जल्दी नहीं गलता है तो आप पंद्रह मिनट रख सकते हैं गैस पे। तो आप इस मटन करी को ज़रूर बना के ट्राई करिएगा और हमें बताइएगा कि आपको कैसी लगी। गर्मा गर्म रोटी चावल के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है ये mutton.